हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो आज डिस्कस करेंगे ऑनरेबल Supreme Court की एक ऐसी जजमेंट जो कि बात करती है Attempt to Murder के बारे में। देखिए ये केस जानना आप लोगों के लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये जजमेंट कंसिस्ट करती है क्रिमिनल लॉ के काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शंस को। सो हर एक चीज़ को ध्यान से समझेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम जान लेते हैं, Sadakat Kotwar versus state of Jharkhand 2021। देखिए ये केस रिसेंट होने के साथ साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट भी रही है। सो, कुछ फैक्ट्स क्लियर कर लेते हैं इस केस के रिगार्डिंग। आप देख सकते हैं ये है इस केस में एक्यूज्ड, इनका नाम है Sadakat Kotwar. तो Sadakat Kotwar को कन्विक्ट कर लिया जाता है under section 307 and section 34 of Indian Penal Code में। सो, यहाँ जैसे जैसे इस केस की प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ती है तो एग्जिस्टेंस में आते हैं high court of Jharkhand. High court of Jharkhand ये कहते हैं कि जो भी कन्विक्शन Sadakat Kotwar का Section 307 and Section 34 of Indian Penal Code के अंडर हुआ है वो चीज ठीक है, और इस कन्विक्शन को high court of Jharkhand upheld करते हैं। So section 307 of Indian Penal Code इस कंटेक्स्ट में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो Section 307 किस बारे में बात करता है ये भी जान लेते हैं। Section 307 बात करता है Attempt to Murder के बारे में, मतलब मर्डर का अटेम्प्ट इस चीज को दर्शाता है यहाँ पे section 307 of Indian Penal Code. एक बार बेयर एक्ट की लैंग्वेज भी हम पढ़ लेते हैं, whoever does any act with such intention और नॉलेज। देखिए अगर कोई पर्सन एक ऐसी इंटेंशन या नॉलेज के साथ एक पर्टिकुलर एक्ट करता है जिस एक्ट से किसी दूसरे पर्सन की यहाँ डेथ हो सकती है, तो इस सिचुएशन में जो पर्सन ऐसा एक्ट कर रहा है उसे बुक कर लिया जाएगा under section 307 of Indian Penal Code में। उस पर्सन को इंप्रिजनमेंट हो सकती है जो कि एक्सटेंड हो सकती है 10 साल के लिए, या तो उस पर्सन को फाइन भी देना पड़ सकता है। देखिए Section 307 को कंसिडर करते टाइम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो हमें समझनी चाहिए कि भले ही एक पर्सन कोई ऐसा एक्ट जरूर करता है जिससे दूसरे पर्सन की यहाँ जान जा सकती है, लेकिन यहाँ जान जाती नहीं है क्योंकि यहाँ मर्डर नहीं हुआ है, यहाँ Attempt to Murder हुआ है, यहाँ हत्या नहीं हुई है, सिर्फ हत्या करने की कोशिश हुई है। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इन दोनों चीजों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। चलिए इस चीज को एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए ए और बी दो पर्सन हैं, ए इंटेंशन रखता है कि बी की जान चली जाए। बी को एक ऐसी आदत है जिसके अकॉर्डिंग वो रोज शाम को एक ग्लास दूध पीता है। ए को ये चीज पता है कि बी रोज शाम को एक ग्लास दूध पीता है, तो ए इस चीज का फायदा उठा के बी के ग्लास ऑफ मिल्क में पॉइजन डाल देता है, पॉइजन की कुछ ड्रॉप्स ऐड कर देता है और वो ग्लास ऑफ मिल्क ए रख देता है एक टेबल पे। अब शाम हो जाती है, बी जाता है उस दूध के ग्लास को पीने के लिए, लेकिन उससे जस्ट पहले एक कैट वहां पे आ जाती है, एक बिल्ली आ जाती है और उस ग्लास ऑफ मिल्क को टेबल से गिरा देती है, ग्लास टूट जाता है। और बी की जान लेने के लिए जो एक्ट यहाँ पे किया गया था उसके अकॉर्डिंग बी की जान तो जा नहीं पाती क्योंकि ग्लास टूट जाता है। तो यहाँ पे ए तो इंटेंशन रखता था, ए को नॉलेज भी थी कि अगर वो कुछ ऐसा पर्टिकुलर एक्ट करेगा तो यहाँ पे बी की जान चली जाएगी, लेकिन बी की जान यहाँ पे जाती नहीं है क्योंकि यहाँ मर्डर नहीं हुआ है, यहाँ पे मर्डर का अटेम्प्ट हुआ है, यहाँ हत्या नहीं हुई है, हत्या को करने की कोशिश हुई है सिर्फ। वहीं पे अगर ऐसा होता कि ए ने जो पॉइजन वाला ग्लास ऑफ मिल्क रखा था टेबल पे उसे अगर बी पी जाता, कैट बीच में ना आती, तो ये चीज हो जाती मर्डर।
लेकिन वहीं पे कैट के बीच में आने से, कैट के इंटरवेंशन से ये चीज बन गई अटेम्प्ट टू मर्डर। मतलब ए ने तो कोशिश की थी कि वो एक पर्टिकुलर एक्ट करेगा जिसके अकॉर्डिंग जिस एक्ट से यहाँ पे बी की जान चली जाए, लेकिन बी की जान यहाँ पे जा नहीं पाती। इसी चीज को दर्शाता है यहाँ Section 307 of Indian Penal Code. देखिए Section 307 of Indian Penal Code में एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि अगर एक पर्सन कुछ ऐसा एक्ट कर रहा है जिससे दूसरे पर्सन की यहाँ जान नहीं जाती लेकिन कुछ ऐसा हर्ट पहुंच जाता है, मतलब दूसरे पर्सन का एक बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पे हो जाता है, उसे बहुत बड़ा नुकसान पहुंचता है, तो इस सिचुएशन में यह माना जाएगा कि जिस पर्सन ने हर्ट पहुंचाया है दूसरे पर्सन को, उस पर्सन को यहाँ पे इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ तक हो सकती है, मतलब उम्र कैद तक हो सकती है। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है इस कंटेक्स्ट में। So section 34 of Indian Penal Code भी इस कंटेक्स्ट में काफी बार मेंशन हुआ है, तो Section 34 क्या कहता है ये भी जान लेते हैं। Section 34 सिंपली कहता है कि जब एक क्रिमिनल एक्ट सेवरल पर्सन्स, मतलब कई सारे लोगों के द्वारा एक क्रिमिनल एक्ट जब किया जाता है और वो एक्ट किया जाता है विद द कॉमन इंटेंशन, उस चीज को दर्शाता है Section 34। अगर बहुत सारे पर्सन यहाँ पे कॉमन इंटेंशन के साथ कोई एक्ट करते हैं तो हर एक पर्सन को जो एक्ट वो कर रहे हैं उसमें जो भी पर्सन है, ईच ऑफ द पर्सन, हर एक पर्सन को लाइबल माना जाएगा उस एक्ट के लिए। इस चीज को बताता है Section 34। सो जब high court of Jharkhand accused के कन्विक्शन को हेल्ड करते हैं तो उसके बाद एक्यूज्ड अप्रोच करते हैं ऑनरेबल Supreme Court को, जिसके अकॉर्डिंग एक्यूज यहाँ पे एक अपील फाइल करते हैं in the honourable Supreme Court, लेकिन Supreme Court एक्यूज्ड की इस अपील को डिसमिस कर देते हैं। देखिए इस डिसमिसल के पीछे Supreme Court कुछ रीजंस देते हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस देते हैं, जो ऑब्जर्वेशन हम लोगों के लिए जानना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो ऑनरेबल Supreme Court अपनी ऑब्जर्वेशंस देते हुए ये कहते हैं कि Attempt to Murder के केसेस में जो कि कवर होता है under Section 307 of Indian Penal Code से, उन Attempt to Murder के केसेस में इंटेंशन को डिटरमाइन किया जाएगा काफी सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए। अब वो कौन सी चीजें हैं ये वो भी देख लेते हैं। सो ऑनरेबल Supreme Court ये कहते हैं कि इंटेंशन को डिटरमाइन करने के लिए हमें कुछ चीजें यहाँ पे ध्यान में रखनी पड़ेंगी, जिसमें पहली चीज जो एग्जिस्टेंस में आती है वो है वेपन यूज्ड। मतलब एक पर्सन जब इंटेंशनली दूसरे पर्सन के ऊपर कोई ऐसा एक्ट परफॉर्म करता है जिससे उस दूसरे पर्सन की यहाँ पे जान जा सकती है, तो उसमें जो वेपन यूज किया है उस पर्सन ने एक पर्टिकुलर एक्ट को करने के लिए वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और यहाँ पे दूसरी चीज जो कंटेक्स्ट में आती है कि जो पर्सन यहाँ पे एक पर्टिकुलर एक्ट कर रहा है दूसरे पर्सन के ऊपर जिससे दूसरे पर्सन की यहाँ जान जा सकती है, उस पर्सन ने कौन सा बॉडी पार्ट चूज किया है विक्टिम का असॉल्ट करने के लिए, ये चीज भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और तीसरी चीज कि जो नेचर ऑफ द इंजरी है, जो इंजरी पहुंची है विक्टिम को, उसकी ग्रीवियसनेस कैसी है, उसका नेचर कैसा है, ये भी चीज काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है इस कंटेक्स्ट में। So finally honourable Supreme Court ने इस केस में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स देते हुए ये कहा कि the injury of a single blow was on a vital part of a body, मतलब वाइटल बॉडी के जो पार्ट्स है उस पर इंजरी दी गई है विक्टिम को, जो कि थे स्टमक और चेस्ट एरिया। सो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इंटेंशन को डिटरमाइन करने के लिए ऑनरेबल Supreme Court ने कुछ चीजें हमारे सामने रखी थी, जिसमें से सेकंड चीज जो थी वो ये थी कि जो एक्यूज्ड है वो विक्टिम के कौन से बॉडी पार्ट को चूज करता है असॉल्ट करने के लिए। तो इस केस में भी यही था कि जो एक्यूज्ड है उसने स्टमक और चेस्ट एरिया को चूज किया फॉर द असॉल्ट, जो कि थे विक्टिम के वाइटल बॉडी पार्ट्स। सेकंड चीज जो कंटेक्स्ट में आती है, जो ऑनरेबल Supreme Court मेंशन करते हैं कि जो इंजरी का नेचर था वो काफी ग्रीवियस था, क्योंकि यहाँ इंजरी दी गई थी एक शार्प कटिंग वेपन से। सो अगर पीछे चलते हैं, जब ऑनरेबल Supreme Court यहाँ पे डिटर्मिनेशन ऑफ इंटेंशन को लेकर चीजें स्पेसिफाई कर रहे थे, तो उन्होंने यहाँ पे ये चीज भी मेंशन की थी कि किस तरीके के वेपन से यहाँ अटैक किया गया है और इंजरी दी गई है विक्टिम को, ये चीज भी काफी इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ एक शार्प कटिंग वेपन से इंजरी दी गई थी जो कि काफी ग्रीवियस थी, और जो इंजरी दी गई थी विक्टिम को। सो इसी चीज के चलते यहाँ पे जो एक्यूज्ड है उनकी अपील को डिसमिस कर दिया गया। देखिए आज का ये जो केस था वो हमारे लिए जानना इसलिए भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि आज का केस इंक्लूड करता था कई इंपॉर्टेंट सेक्शंस को of the Indian Penal Code. So मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिस इंफॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.